हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है विशाल, आप सबका स्वागत है Stockbox के Business Standard Analysis वीडियो में। यहाँ पे बिजनेस न्यूज़पेपर्स के आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं हम लोग, finance, business, economics and geopolitics, जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में आपके पर्सनल फाइनेंस को अगर अफेक्ट करती हैं, आपके लोन्स, आपके एक्सपेंसेस, इन सारी चीज़ों को हम यहाँ डिस्कस करते हैं एंड ओनली इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो हमें लगते हैं वो हम सिर्फ वही कवर करते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आर्टिकल से। आ, कुछ इन ब्रीफ आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे इसमें। China to work on upgraded economic corridor with Pakistan. So CPEC, इससे पहले शायद आपने सुना होगा, China Pakistan economic corridor, India ने आ, इस पर कुछ आप कह सकते हैं टेंशन्स भी जताई थी, ठीक है, और इन्होंने इंटरनेशनल फोरम्स में ये डिस्कस भी किया था कि किस तरीके से ये कंस्ट्रक्शन इंडियन टेरिटरी के थ्रू किया जा रहा है जो इलीगली ऑक्यूपाइड है पाकिस्तान के द्वारा, एंड ये कंस्ट्रक्शन इलीगल है जो चाइना यहाँ पे कर रहा है। So China Pakistan economic corridor बहुत ही कंट्रोवर्सी से गुजरा है, ठीक है, पाकिस्तान में। इसमें इस स्कीम में बेसिकली चाइना बहुत सारा लोन दे रहा है पाकिस्तान को, इंटरेस्ट रेट डिस्क्लोज नहीं कर रहा, ना पाकिस्तान डिस्क्लोज कर रहा है वो इंटरेस्ट रेट्स अपने सिटीजन्स को, ठीक है, और जो एम्प्लॉयमेंट है वो भी चाइनीज़ लोगों को मिलेंगी इसमें। सो चाइना में आप कह सकते हैं एक बहुत ही बड़ा रोड, ठीक है, जाने वाला है, चाइना से होते हुए पाकिस्तान एंटर करेगा और उसके बाद वो पोर्ट तक जाएगा, ठीक है। अब मान लेते हैं कि जितना भी इसमें खर्चा है ये तो पाकिस्तान को करना ही करना है, जिसका लोन उसे चाइना से मिलेगा अनडिस्क्लोज इंटरेस्ट रेट पे। जो लोग इस पे काम करेंगे इस प्रोजेक्ट पे, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स, वो भी चाइनीज़ होंगे। पाकिस्तान की आर्मी यहाँ पे उन्हें बस सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी, दैट्स इट। सो काफ़ी आप कह सकते हैं अजीब सा ये डील है। एंड अगर देखें तो यहाँ पे ये प्रोजेक्ट हॉल्ट पे आ गया था, स्पेशली कोविड के टाइम पे और कोविड के बाद। सो यहाँ पे चाइना इज़ रेडी कि वो पूल करे एफर्ट्स को विद पाकिस्तान और प्रमोट करे एक नया upgraded version of China Pakistan economic corridor. वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर का ये कहना है। सो लेट्स सी आगे किस तरीके की डेवलपमेंट्स आती हैं इसमें और आगे किस तरीके से ये लीड करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की अब सिचुएशन कोविड के जो पहले थी उससे अब बहुत बदल चुकी है इन टर्म्स ऑफ आप कह सकते हैं गवर्नमेंट, ठीक है, चेंज हो चुकी है। दूसरी चीज़ ये है कि जो इकोनॉमिक सिचुएशन थी पाकिस्तान की वो बिल्कुल बदल चुकी है और सबने यही प्रिडिक्ट किया था कि पाकिस्तान के आज जो इकोनॉमिक हालात हैं वो ऐसे ही हो जाएंगे अगर पाकिस्तान ने ये लोन ले लिया चाइना से, जो जिसके इंटरेस्ट रेट्स डिस्कस नहीं किए जा रहे थे ना डिस्क्लोज किए जा रहे थे, क्योंकि इतने ज़्यादा होंगे और इतना बड़ा लोन होगा कि ये पे ही नहीं कर पाएंगे, इनके सारे फाइनेंस आप कह सकते हैं मैस हो जाएंगे, और वैसा ही हुआ। Pakistan High Court grants bail to Imran in corruption case. So finally High Court Pakistan में इन्होंने बेल ग्रांट कर दिया इमरान खान को in 190 million pounds corruption case, जहाँ पे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और उनकी वाइफ अक्यूज थे कि इन्होंने लैंड एसेट्स लिए हैं बिलियंस ऑफ रुपीस के as a bribe from real estate tycoon. Consultant, consultative, sorry, consultative mechanism to enhance Nepal and India tie. So our neighbour Nepal, यहाँ पे हमें थोड़ी बहुत इश्यूज होते रहती है नेपाल के साथ, जहाँ पे हम देखते हैं कि कुछ वहाँ पे ऐसे गवर्नमेंट्स हैं जो प्रो China रही हैं, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ प्रो China रहती हैं एंड, uh, काफ़ी सारे ऐसे, uh, आप कह सकते हैं कंस्पिरेसीज भी हैं कि इन्हें China से अच्छा खासा फंड भी मिलता है, which is, which can be true, right, कोई इसमें दो राय नहीं है। It's a small country and कुछ पैसे ही जो बड़ी कंट्रीज़ के लिए इनके लिए बहुत बड़ा अमाउंट होता है ये। सो कंसल्टेटिव मैकेनिज्म, एस्टैब्लिश किया गया है नेपाल और इंडिया के, uh, बीच में, ताकि यहाँ पे कोऑपरेशन हो पाए in areas of bilateral relations. Deputy prime minister और फॉरेन मिनिस्टर, uh, नारायण काजी, uh, श्रेष्ठ जी का ये कहना है, और इससे पार्टनरशिप इंक्रीज होगी और हमारी क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी, इनका ये कहना है। Lanka in talks with India to set up small arms unit F M. Sri Lanka discussion कर रहा है इंडिया के साथ कि एक small arms unit, arms manufacturing unit बनाए कंट्री में, जहाँ पे डिफेंस कोऑपरेशन इंक्रीज हो उन दोनों देशों के बीच में। सो डिफेंस को लेके ये डील है। And state minister of defence Premitha Bandara Tennakoon ने वेंसडे को कहा कि we are in discussions with India. छोटा सा आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हमें, सेटअप करना है, small arms manufacturing unit. So यह इट मीन्स कि एक शुरुआत होगा जहाँ पे श्रीलंका जैसी कंट्री को, जहाँ बहुत ज़्यादा बिग आर्म्स रिक्वायर्ड नहीं होते हैं, स्मॉल आर्म्स ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं, स्पेशली अगर आप देखें तो, इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, ना कि एक्सटर्नल थ्रेट्स के लिए, इंटरनल थ्रेट्स के लिए यूज़ करेंगे हमें जहाँ तक लगता है। So this is a good step for India as well. आते हैं दूसरे आर्टिकल पे, exports slip to 5 month low on global woes. India के एक्सपोर्ट्स मतलब जो सामान हम बाहर एक्सपोर्ट करते हैं दूसरे देशों में, वो 5 मंथ के लो पे आ गया है ग्लोबल वूज की वजह से, मतलब ग्लोबली जो परेशानियां चल रही हैं, टेंशन चल रहे हैं, उसकी वजह से। यहाँ पे अगर आप देखें डिसरप्शंस हो गए हैं जियोपॉलिटिकल टेंशंस की वजह, वजह से। जियोपॉलिटिकल, जियोपॉलिटिकल टेंशंस क्या होते हैं, जैसे कि इसराइल एंड गाजा का कॉन्फ्लिक्ट है, फिर इसमें ईरान इन्वॉल्व हो गया, फिर russia और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट को आप देख रहे हैं, राइट। फिर इसी तरीके से और कॉन्फ्लिक्ट्स इंक्रीज, इंक्रीज होते ही जा रहे हैं, हम इस साल देख रहे हैं स्पेशली। सो इसके वजह से हमारे एक्सपोर्ट्स पे फ़र्क पड़ रहा है कहीं ना कहीं। So Red Sea crisis, Red Sea crisis के बारे में हमने काफ़ी बार पढ़ लिया है, जो नए लोग हैं मैं उन्हें बता दूं कि होती रेबल्स जिन्हें ईरान बैक करता है, ठीक है, एक रेबल ऑर्गेनाइजेशन है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है ये, एंड ये हमारे सी रूट्स जो इंपॉर्टेंट सी रूट्स हैं रेड सी जैसे कि, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिसरप्शंस कॉज कर रहे हैं, ठीक है, रॉकेट्स लॉन्च कर दे रहे हैं कमर्शियल कंटेनर्स पे। तो हमारा अच्छा खासा ट्रेड यहीं से होकर आता है, चाहे ऑयल हो या दूसरी चीज़ें हों। सो ये एक इशू है बहुत बड़ा कि जिसकी वजह से अब हमारे जो वेसल्स हैं और जो कंटेनर्स हैं इन्हें लंबे रूट से जाना पड़ रहा है, जिसकी वजह से टाइम भी ज़्यादा लग रहा है, कॉस्ट भी ज़्यादा हो रहा है, तो हमें चीज़ें महंगी भी पड़ रही है यहाँ पे। और सिर्फ महंगी नहीं पड़ रही है, जो क्वांटिटी है वो भी हमें कम होती नज़र आ रही है काफ़ी सारी कमोडिटीज़ में, राइट। सो डेटा रिलीज किया गया कॉमर्स डिपार्टमेंट द्वारा, जहाँ पे हमें दिख रहा है कि जो मर्चेंडाइज एक्सपो एक्सपोर्ट है वो मियरली वन परसेंट ग्रो किया है ईयर ऑन ईयर, एंड अगर आप देखें इंपोर्ट्स है ये बढ़ा है टेन परसेंट से। सो ओवरऑल जो डेफिशिट है, डेफिशिट ट्रेड डेफिशिट क्या होता है, मतलब एक्सपोर्ट कर रहे हैं माइनस जितना आप इंपोर्ट कर रहे हैं, हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, तो डेफिशिट ग्रो हो रहा है, राइट। और ग्रोथ की प्रॉब्लम है, एक्सपोर्ट एक परसेंट से बढ़ रहा है, इंपोर्ट दस परसेंट से बढ़ जा रहा है। सो सबसे पहले तो इनबाउंड शिपमेंट्स ज़्यादा बढ़े हैं क्योंकि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स ज़्यादा इंपोर्ट हुए हैं और thirty percent of total import petroleum products के ही होते हैं, ठीक है। गोल्ड इंपोर्ट्स 3.1 बिलियन पे आ गए, गोल्ड इंपोर्ट्स अच्छे खासे बढ़े हैं, इलेक्ट्रॉनिक इंपोर्ट्स भी बहुत अच्छे लेवल पे बढ़े हैं, टेन परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। एंड ज्वेलरी इंपोर्ट और नॉन पेट्रोलियम नॉन जेम्स ये बढ़ा है दो परसेंट, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रेड डिफिशिट बढ़ने के रीजंस यहाँ पे बताए गए हैं कि कुछ ऐसे कमोडिटीज़ है जिनके इंपोर्ट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए कंपैरेटिवली अगर आप देखें जो रेगुलर इनके इंपोर्ट्स हैं उससे ज़्यादा, एंड एक्सपोर्ट्स हमें बहुत ही मीगर ग्रोथ देखने को मिला है एक्सपोर्ट्स में। आते हैं कुछ इंटरनेशनल इन ब्रीफ आर्टिकल्स पे फिर से। IEA trims 2024 oil demand growth forecast to 1.1 million barrels per day. बात हो रही है ऑयल की, ठीक है, तो यहाँ पेट्रोल की बात नहीं हो रही है, कई लोग नए होंगे तो मैं बता दूं यहाँ crude oil की बात हो रही है, कच्चा तेल जिसे हम बोलते हैं, उससे ही पेट्रोल भी इम्पोर्ट प्रोसेस करके पेट्रोल बनाया जाता है, डीजल बनाया जाता है और और भी पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स बनते हैं। तो इन्हें हम लीटर और टन में नहीं देखते, मेजर करते हैं, हम मेजर करते हैं बैरल में, ठीक है। आपने कई जगहों पर स्टील के ड्रम्स देखे होंगे, जब सड़कें भी बन रही होती हैं तो स्टील के बड़े-बड़े ड्रम्स होते हैं, उन्हें हम बैरल्स बोलते हैं, ठीक है। तो 1.1 मिलियन बैरल पर डे का ऑयल डिमांड का फॉरकास्ट किया है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने वेंसडे को। तो इनका कहना है कि जो फॉरकास्ट पहले था वो ज़्यादा था, अब और कम डिमांड हो सकती है इनके हिसाब से। और डिमांड कम क्यों होती है? कभी भी ऑयल डिमांड को डायरेक्टली ग्रोथ से लिंक किया जाता है। अगर दुनिया भर में देश ग्रो करेंगे तो ऑयल डिमांड बढ़ेगी, देश ग्रो नहीं करेंगे तो ऑयल डिमांड घटेगी। सो, इनका ये मानना है कि इस बार हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट कम देखेंगे ग्लोबली, जिसकी वजह से ऑयल डिमांड भी यहाँ पे पुअर रहने वाला है, क्योंकि इंडस्ट्रियल एक्टिविटी कम होगी and winter sapping gas oil consumption भी कम होगा। Slovak PM in life threatening condition after being shot at. So Slovakia के prime minister Robert Fico life threatening condition में है। एक शूटिंग हुई जिसमें ही वॉज कॉट एंड एक पॉलिटिकल इवेंट के बाद देखा गया। तो यहाँ पे प्रो रशियन लीडर हैं ये, 59 इनकी एज है एंड गोली में इनके चोट लगी है, चार शॉट्स फायर किए गए थे, तो इसके बाद से ये काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन में है।
Lawrence Wong sworn in as Singapore Prime Minister. Economist Lawrence Wong Wednesday को इन्होंने ओथ लिया है Singapore Singapore fourth prime minister in a planned political transition for the island state. 51 इनकी उम्र है एंड इन्होंने ली ली सियांग लूंग को सक्सीड किया है जो 72 इयर्स के थे और उन्होंने 20 साल बाद अपने पोजीशन को रिलिंक्विश किया। दोनों पीपल्स एक्शन पार्टी से ही हैं और ड्राइव कर रहे हैं सिंगापुर के इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक प्रोग्रेस को for more than five decades. Blue Origin to fly space tourist after two years break. Jeff Bezos की एक कंपनी है। सो स्पेस रेस की बात चल रही थी। स्पेस रेस एक वक्त पे यूएस एंड russia के बीच था, राइट, सोवियत यूनियन मैं कहूँगा। And the new space race is between private companies. अगर आप देखें ब्लू ओरिजिन है, राइट, वर्जिन गैलेक्टिक है, इसके अलावा elon musk की कंपनी आप तो सब जानते हैं स्पेस एक्स जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। तो जेफ बेजोस की ब्लू ओरिजिन एलएलसी फिर से अपने स्पेस टूरिस्ट फ्लाइट्स को रिज्यूम करने वाली है, जहां पे स्पेस टूरिज्म के लिए लोगों को लेके जाया जाएगा अर्थ से बाहर, ठीक है। एंड इन्होंने हॉल्ट कर दिया था अपने क्रूड ऑपरेशंस को 2022 के कुछ मिशैप के बाद, तो यहाँ पे फिर से बूस्ट बूस्ट करने वाले हैं स्पेस टूरिज्म को। एंड ये आप कह सकते हैं सेवेंथ ह्यूमन फ्लाइट होगी वेस्ट टेक्सास फैसिलिटीज से, कंपनी का ये कहना है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।